अगर एक सर्टन तरह के लाइफस्टाइल में फिट इन होना, एक सर्टन तरह की इमेज क्रिएट करना, एक सर्टन तरह के लिबास पहनना, सर्टन तरह के ब्रांड्स खरीदना, एक सर्टन तरह से उठना, बैठना, बोलना, चलना ही मॉडर्निटी की डेफिनेशन होती तो बहुत ही आसान काम होता मॉडर्न बनना। मैं किस वुमन के लिए वोट करना चाहूँगी, किसे बोलूँगी मैं woman of substance? ऐसी बहुत वुमेन होती हैं जो जो चाहे पहन सकती हैं, जिन्हें घर का ज़्यादा काम करने का शौक नहीं है और उन्हें करना भी नहीं पड़ता, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उनकी एक्चुअल थॉट प्रोसेस बहुत एक्सपैंडेड हो। शायद जो अपने आप को कैद समझ रहा है वो उतना कैद नहीं है अगर वो असली सोचे तो, और शायद जो अपने आप को आज़ाद समझ रहा है वो उतना आज़ाद भी नहीं है जितना वो सोच रहा है। और शायद इन बातों पर आपने कभी अंदर से इंट्रोस्पेक्ट नहीं किया, गौर नहीं किया। शायद आज सोचेंगे तो आपको सही जवाब समझ आएंगे अपने ही बारे में। अगर आप अपने बिहेवियर को और एक्शंस को मॉडर्न मानते हैं क्योंकि वो उस पॉपुलर कल्चर का, उस पॉपुलर सोसाइटी का पार्ट है जिसमें आप फिट इन होना चाहते हैं, जिसमें आप एक्सेप्टेड फील करना चाहते हैं, तो फिर शायद आप उतने मॉडर्न एक्चुअली नहीं हैं जितना मॉडर्न आप खुद को समझते हैं। किसे बोलेंगे आप एक Complete Woman, एक संपूर्ण नारी, या फिर एक woman of substance? एक ऐसी औरत को जिसका अधिकतर समय घर पर ही निकलता है, बाहर बहुत कम आना जाना होता है, जिसकी ज़िंदगी अधिकतर बाकी लोगों के आसपास ही घूमती है, अपने बाकी घर के लोगों की सहूलियतों का ध्यान रखने में, रसोई परोसने में, जो बहुत धीमा बोलती है, मीठा बोलती है, आंखें नीची करती है, अपना ओपिनियन ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं करती, संस्कारों को फॉलो करती है, अपने बड़े बुजुर्गों के पैर छूती है। या फिर एक ऐसी औरत को जो कॉर्पोरेट सूट पहनकर बोर्ड रूम में जाती है, बड़े-बड़े डिसीजंस लेती है, खुद की गाड़ी भी चलाती है, खुद का पैसा भी कमाती है, इच्छा हो तो अपना शरीर पूरा ढकती है, इच्छा हो तो छोटे से छोटे कपड़े भी पहनती है, जो घर पर रहना पसंद करे तो घर पर रहती है और पार्टी का मन हो तो बिंदास पार्टी करती है, शराब पीनी हो तो शराब भी पीती है, जो मन में आए वो बोलती है। जितनी आज़ादी उसके घर में मेल मेंबर्स को मिलती है, उसके भाइयों को मिलती है, उसके हस्बैंड के पास है, उसी तरह की फ्रीडम उसके पास भी है। तो क्या है मेरा वोट इन दोनों सिचुएशंस में? तो मेरा जवाब है, मैं नहीं जानती। जब तक मैं उसके बारे में ज़्यादा नहीं जान लेती, मैं किसी को भी अपना वोट नहीं दे सकती। और अगर मैं उसके बारे में जेन्युइनली जानती हूँ सब कुछ, तो वो woman of substance मेरे लिए पहली औरत भी हो सकती है और दूसरी औरत भी हो सकती है। क्या आप woman of substance हैं? क्या आप संपूर्ण नारी हैं? घबराइए मत, मैं किसी पर भी यहाँ जजमेंट पास करने नहीं आई हूँ। सच पूछिए तो मेरा ऐसा मानना है कि पहले तो ऐसी कोई परिभाषा है ही नहीं जो ये पूर्णता को पूरी तरह से एक एब्सोल्यूट तरह से डिफाइन कर दे, जो फाइनल हो। क्योंकि कोई भी जो ये डेफिनेशन निकली होगी जो एक वुमन को डिफाइन करेगी कि वो कंप्लीट है कि नहीं है, वो किसी ना किसी कल्चर से निकली होगी, किसी समाज से निकली होगी, किसी ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स के थॉट प्रोसेस से निकली होगी, किसी रिलीजन से निकली होगी या फिर किसी किताब के पन्नों में से निकली होगी। इसलिए वो सब्जेक्टिव है। इतनी बड़ी दुनिया में इतने तरह के इंसान हैं, इतनी परिस्थितियां हैं, इतने कल्चर्स हैं, इतने रहन सहन हैं, इतने सोचने के तरीके हैं कि कोई भी एक परिभाषा दुनिया की सारी औरतों को डिफाइन कर दे और बता दे कि कौन संपूर्ण है कौन नहीं, ये हो ही नहीं सकता है। और कैसे हो सकता है जब सारी दुनिया की औरतें खुद भी किसी एक परिभाषा पे कभी अग्री करती ही नहीं। और इनफैक्ट इसमें इतना डिफरेंस है कि किसी एक पर्टिकुलर अपब्रिंगिंग के हिसाब से, एक कल्चर के हिसाब से, एक फैमिली के हिसाब से, धर्म के हिसाब से, एक औरत के लिए जो उसकी समझ और उसकी परिभाषा है पूर्ण होने के लिए, अ परफेक्ट वुमन की, वो बिल्कुल ऑपोजिट हो सकती है किसी और औरत की यही डेफिनेशन से। एक औरत संपूर्ण है कि नहीं, ये एंड में कोई और डिसाइड नहीं कर सकता, ये सिर्फ वही कर सकती है और उसका राइट होना भी चाहिए। वैसे तो देखा जाए तो ये बहुत अच्छी बात है, बहुत आइडियलिस्टिक सिचुएशन है कि हर औरत ऐसा कर पाए, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है? क्योंकि ऐसा कर पाने के लिए भी एक बहुत एक्सपेंशन ऑफ थॉट चाहिए, क्योंकि जब तक वो औरत चाहे अपने आप को कितना भी सिकड़ा हुआ महसूस कर रही है, कितना भी लिमिटेड रिस्ट्रिक्टेड महसूस कर रही है या कितना भी कंप्लीट और आज़ाद महसूस कर रही है, लेकिन उसकी ये लिमिटेडनेस, ये रिस्ट्रिक्शन या फिर ये आज़ादी को डिफाइन करने की, परिभाषा देने की जो बेसिस हैं, जो पैरामीटर्स हैं, वो किसी बाहरी सोर्स से आते हैं, तब तक उसकी ये समझ शायद कंप्लीट नहीं है। जब तक ये डिस्क्रिमिनेशन डिसाइड करने की क्या सही है उसके लिए और क्या गलत है और क्यों, ये उसके डीप इंसाइट से नहीं आ रही, inner knowing, inner sense of logic and deep reason से नहीं आ रही। पिछली सेंचुरी में औरत के सिर्फ घर में रहने पर और उसके सिर्फ किचन के दायरे में सीमित रहने पर इतना ज़्यादा कटाक्ष हुआ है, इतना ज़्यादा जो थॉट प्रोसेस में चेंज आया है कि अभी के समय में स्पेशली मॉडर्न सोसाइटी में एक तरह से इट्स अ गिवन माना ही जाता है कि अगर कोई औरत सिर्फ यही करती है, वो घर में रहती है, वो बाहर काम नहीं करती, तो वो एक लिमिटेड औरत है, वो सक्षम नहीं है, वो पूरी तरह से संपूर्ण नहीं है, वो woman of substance तो हो ही नहीं सकती। इसी समझ के हिसाब से ऑन द अदर साइड अगर कोई औरत बाहर जाती है, काम करती है, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में है या मॉडर्न लिबास में रहती है, पार्टीज़ में भी चली जाती है, तो वो मॉडर्न औरत है, वो इस पहली औरत से ज़्यादा आज़ाद है, ज़्यादा free है, ज़्यादा एक्सपैंडेड है, ज़्यादा evolved है। हो सकता है उसका ऐसा मानना सच हो या हो सकता है उसका ऐसा मानना भ्रम हो, कुछ भी हो सकता है। लेकिन क्या इसका ये मतलब है कि मैं उस औरत की एडवोकेसी कर रही हूँ जो ढक कर रहती है, जो सर पर पल्लू लेती है या जो हिजाब में रहती है, जिसका ज़्यादातर समय अपने घर वालों की सहूलियत का ध्यान रखते हुए, उनकी सेवा करते हुए निकलता है?
हो सकता है कि वो एक्चुअली वुमन ऑफ सब्सटेंस हो, या हो सकता है वो नहीं हो, लेकिन ऐसा कुछ भी वोट देने से पहले मेरे लिए बहुत ज़रूरी होगा कि ये सुपरफिशियल जो बाहरी क्राइटेरिया है उसके बियॉन्ड जाकर मैं उन दोनों के बारे में, उनके एसेंस में क्या है, उनके मन में क्या है, उनकी सोच में क्या है, उनका थॉट प्रोसेस क्या कैसा है, वो एक्चुअली अपनी ज़िंदगी के, के रोज़ को कैसे जीती हैं, मैं उनकी हस्ती के बारे में वो एक्चुअली क्या है वो जान सकूँ। आपको कोई और बता रहा है कि क्या आप सक्षम हैं या नहीं है। यही है एक बहुत बड़े डिसकंटेंट का सोर्स भी, जो बहुत ज़्यादा मिजरी क्रिएट करता है ना, जो अपने अंदर सेल्फ जजमेंट क्रिएट करता है, जो इनसफिशिएंसी की फीलिंग विमेन के अंदर क्रिएट करता है, उसका बहुत बड़ा रोल है इन डेफिनेशंस में। इतनी ज़्यादा कि बहुत ज़्यादा जो अपने आप को सो-, सोचती हैं कि हम free हैं, हम modern हैं, हम evolved हैं, वो ये रियलाइज़ ही नहीं करती है कि वो उतनी ही गुलाम है दिमाग से शायद जितनी कि वो उस औरत को जज करती है, उस औरत को देख के बोलती है जो बिल्कुल एक डिफरेंट सेट ऑफ सर्कमस्टांसेस में, एक डिफरेंट तरह की लाइफ में रहती है। फॉर एग्जाम्पल, किसी को खाना बना के परोस के देना या किचन की साफ सफाई करना, ये एक ऑलमोस्ट गिवन है कि ये एक लेसर काम माना जाता है, जो शायद हमारी मम्मियों के ज़माने में या दादियों के ज़माने में, अ, जिसको, अ, सिग्निफिकेंस दी जाती होगी कि लड़कियों को ये सब आना चाहिए, लेकिन अभी के ज़माने में बहुत सारी विमेन हमारी मॉडर्न सोसाइटी में ना सिर्फ इस काम से कतराती हैं, घबराती हैं, बल्कि उनका थॉट प्रोसेस कहीं ना कहीं ये भी है कि जितना वो ये काम करती हुई नज़र आ जाएंगी उतना ही उन्हें कम मॉडर्न, कम evolved माना जाएगा। यहीं पे आ जाती है अपनी खुद की डिस्क्रिमिनेशन होना, वो परिभाषा जो सिर्फ आपके अंदर से आती है, जो किसी और की डेफिनेशन का मोहताज नहीं है, क्योंकि वही परिभाषा है जो आपको बताएगी कि आपकी ज़िंदगी के हिसाब से आप जो भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जो भी आपके सर्कमस्टांस है या नहीं है, जो भी आपके लिए पॉसिबल है नहीं पॉसिबल है, उसके हिसाब से आप अपने आप को सक्षम मानेंगे या नहीं मानेंगे। आपकी सिचुएशन, आपका थॉट प्रोसेस, आपकी प्रायोरिटीज़, आपकी परिस्थितियां अलग हैं। मेरे हिसाब से संपूर्ण वही वुमन है जो खुद को पहचानती है, वो क्या है, वो कौन है, अपनी पर्सनालिटी के ढांचे में वो जैसी भी है, वो बिना खुद को किसी और के अस्तित्व से कंपेयर करे, जो जो वो है उससे बेहतर बनने के लिए अपने इनर ग्रोथ पे, अपने इनर सेल्फ पे अवेयरनेस की लाइट के साथ काम करने में सक्षम है। डिस्क्रिमिनेशन है जिसमें, विजडम है जिसमें, इंट्यूशन है, उनके थॉट्स जेन्युइन होते हैं, बहुत ऑथेंटिक होते हैं, दिल जो है बहुत साफ होता है और उनके अंदर एक कंटेंटमेंट की, एक खुशी की, एक इनर क्लैरिटी की झलक आती है।
उसकी लाइफ की बाहरी दिनचर्या जो भी हो, चाहे वो घर के अंदर की हो या घर के बाहर की हो, अगर वो वो करने में अच्छा महसूस कर रही है, खुश महसूस कर रही है, पर्याप्त महसूस कर रही है, उसको sense of satisfaction, sense of fulfilment, sense of larger purpose आ रहा है, तो फिर वो उससे ज़्यादा संपूर्ण है जो चाहे जो भी कर रही हो लेकिन उसमें उस वो फिर भी अधूरी महसूस कर रही है। क्या वो नाइन टू फाइव किसी रूटीन में इसलिए बंधना चाह रही है घर के बाहर क्योंकि ये एक्सपेक्टेशंस उसके ऊपर है, उसकी अपब्रिंगिंग से है, सोसाइटी से है, उसके पेरेंट्स से है, क्योंकि अगर वो ये नहीं करेगी तो वो अपने सोशल सर्कल में लेसर दिखेगी, इन्फीरियर फील करेगी। अगर ऐसा है तो वो औरत बाहर की परिभाषाओं में उतनी ही कैद है जितनी कि वो औरत है जो किचन में बंद है। तो इसमें मैं किसी की भी साइड, किसी का भी पक्ष लेने की कोशिश कर ही नहीं रही हूँ, क्योंकि हाँ, एक औरत जो किचन की सीमा में लिमिटेड है, जो सिर्फ घर के कामकाज करती है, वो बिल्कुल कैद हो सकती है। अगर उसके बोलने चालने पर, उसके अपने ओपिनियन एक्सप्रेस करने पे, उसकी, उसका व्यक्तित्व कैसा है, व्यक्तित्व उसके हिसाब से वो खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पा रही है, तो वो बिल्कुल कैद है। अगर उस पर वो जो चीज़ें वो करती है वो थोपी हुई है, अगर उसका मन हो उसके बियॉन्ड भी कुछ करने का, लेकिन सिर्फ इसलिए करना पड़ता है क्योंकि उससे वही एक्सपेक्टेशन है, वो उसी एक्सपेक्टेशन में ढली हुई है। ऑन द अदर हैंड जो दूसरी सो कॉल्ड मॉडर्न वुमेन भी है, थोड़ी सी किसी की सेवा करनी पड़ जाए, थोड़े से किसी के लिए हाथ पैर चलाने पड़ जाए, उतना भी करने की उसमें सक्षमता नहीं है, क्योंकि उसको लगता है ऐसा करने से वो नीची दिखेगी। तो फिर वो फ्रीडम भी कैसी फ्रीडम, वो कैसा संपूर्ण होना, वो कैसा वुमन ऑफ सब्सटेंस होना। वुमन ऑफ सब्सटेंस वो है जो वो सब करने में सक्षम महसूस करे जो वो खुद से करना चाहती है, और जो वो करने से भी ना कतराती हो जो एज अ ड्यूटी या एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉजिकली उसकी प्लेट में आ जाए। अब जैसे कि एक फैमिली मान लीजिए, न्यूक्लियर फैमिली है, वहाँ पे एक बच्चा है और हस्बैंड वाइफ है, हस्बैंड काम पे जाता है, लेकिन वुमेन जो है वो एजुकेटेड है, वैसे मॉडर्न है, लेकिन वो घर पे रहती है। तो क्या वो क्योंकि एजुकेटेड है या मॉडर्न है या एक तरह से फील करती है, या वो free है या वो कैद नहीं है, ये जताने के लिए ज़बरदस्ती बोले कि मैं ये सारे काम नहीं करूँगी, रसोई में कुछ नहीं करूँगी या बाथरूम को कभी साफ़ करने के लिए टच नहीं करूँगी, तो फिर ये सब कौन करेगा? और ख़ासकर अगर आप बाहर की कंट्रीज़ में रहते हो जहाँ पर ये सारी सर्विसेज आराम से नहीं मिलती, या फिर ऐसी भी किसी कंट्री में रहते हो जहाँ पे ये सर्विसेज आराम से मिलती हो, लेकिन ऐसा मौका आ जाए कि जब आपको ये काम करने पड़े, या फिर कोई ऐसा लॉजिकल रीज़न नहीं हो जिसकी वजह से आप मना कर सकें कि आपको ये काम नहीं करना है। तो बात कहने की वो है, कोई भी अगर आप आर्टिफिशियली अपने पे रोक लगा रहे हैं कि आप ये इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि इससे आप नीचे दिखेंगे, और अगर आप कोई काम को बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई कर रहे हैं ये बोलकर कि नहीं आप तो संस्कारी हैं और असली वुमन को तो ये सब आना ही चाहिए, सेवा करनी आनी चाहिए। तो आप किसी भी तरह की परिभाषा में अगर अपने आप को कैद कर रही हैं तो वो woman of substance नहीं है। woman of substance वो है जो सही है और गलत है वो उस परिस्थिति के हिसाब से डिफाइन कर पाए। अगर आप खुद को एक मॉडर्न वुमन समझते हैं और आपका बहुत सारा समय किटी पार्टीज़ में निकलता है या बाहर आने जाने में निकलता है या सोशलाइजिंग में निकलता है, लेकिन जहाँ पे आपको घर का कुछ करना पड़ जाए आपसे हाथ भी नहीं हिलाया जाता है क्योंकि आप अपने आप को मॉडर्न मानती हैं या आपकी परवरिश उस तरह से हुई है या आप बाकियों की देखा देखी अब वैसी बन गई हैं, तो उसमें कौन सी सब्सटेंस की बात है? अपनी जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़े, पड़े परिस्थिति के हिसाब से वहाँ पे काम जो है आउटसोर्स भी कर सकती है, हेल्प भी मांग सकती है, इंक्लूडिंग हेल्प अपने बाकी फैमिली मेंबर से, इंक्लूडिंग हस्बैंड से, जहाँ पे सिचुएशन की मांग हो, जहाँ पे उसको सही लगे, जहाँ पे उसे लगे कि नहीं वो ओवरवेल्म्ड है, ओवरबर्डनड है और ये काम बटना चाहिए, और जहाँ ज़रूरत पड़े, जहाँ पे सेंसिबली उसको पता हो कि हाँ ये काम क्योंकि मेरा ही खुद का है, हमारे ही घर का है, हम में से ही कोई करेगा और क्योंकि ये रीजंस की वजह से ये काम मेरे हिस्से में आता है इसलिए मेरा करना सही है, तो वो woman of substance क्यों नहीं हुई जो अपनी ड्यूटी को आराम से अच्छे से निभाए इन अ लॉजिकल वे, ये सोच के नहीं कि मैं इस जेंडर की हूँ इसलिए मैं ये काम करूँगी तो कम लगूंगी, लेकिन क्योंकि मैं इस जेंडर की हूँ इसलिए मुझे आउट ऑफ द वे जाके प्रूव करना है कि मैं मॉडर्न हूँ, मैं एडवांस्ड हूँ, मैं फेमिनिस्ट एज की हूँ। इसलिए जहाँ पे हम अपने आप को वो डेफिनेशंस में बांधने लग जाते हैं ना, उस हिसाब से अपनी इमेज बनाने लग जाते हैं खुद के लिए और दूसरों के सामने, वहाँ पे हम खुद ही को इतने बड़े पिंजरे में कैद कर लेते हैं जहाँ पे हमारी खुद की एफिशिएंसी, खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी के सेंस, खुद की ड्यूटी, खुद के आपस में जो रिलेशनशिप्स होते हैं उसमें गिव एंड टेक क्या होता है, सेल्फ इंडिपेंडेंस, सेल्फ सफिशिएंट हो आप, कितने एफिशिएंट हो, वो चीज़ें अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप रियलाइज़ नहीं कर रहे हैं कि एक्चुअली कैद में तो आप हैं। और वहीं वो औरत जो सिर्फ किसी और औरत को इसलिए जज कर रही है क्योंकि वो घर में अपने बच्चों के साथ शायद इतना समय नहीं दे पाती, या वो बाहर जाती है, या वो पैंट सूट पहनती है, या वो मिनी स्कर्ट पहनती है, या वो अपने ओपिनियंस, अपनी जो एक थॉट्स एक्सप्रेस करने से डरती नहीं है, अपने आप को इक्वल मानती है, तो वो औरत भी उतने ही जो बाहरी डेफिनेशंस हैं, जो उसको सिखाया गया, पढ़ाया गया है, जो उसके दिमाग में भरा गया है, उसकी उतनी ही गुलाम है। आप वो संपूर्ण खुद को समझती हैं कि नहीं, ये इसी पे निर्भर करेगा कि अपनी शख्सियत के हिसाब से, अपनी इंडिविजुअलिटी, अपनी पर्सनालिटी के हिसाब से आप अपने आप को सेल्फ एक्सप्रेशन देने में, चाहे वो सेल्फ एक्सप्रेशन कुछ काम के ज़रिए हो, या वो आपकी स्पीच के ज़रिए हो, या आप घर के बाहर जाती हैं उसके ज़रिए, या आप घर में कुछ करती हैं उसके ज़रिए, इस पर निर्भर करेगा। और उस पर निर्भर करेगा कि आप अपनी शख्सियत के हिसाब से, अपनी लाइक्स और डिसलाइक्स के हिसाब से, अपनी पर्सनालिटी टाइप के हिसाब से ज़िंदगी जी रही हैं कि नहीं। आपका जो लार्जर दिन जाता है उसके हिसाब से आप at the end of the day ज़्यादा कंटेंटेड, ज़्यादा लव्ड, ज़्यादा कंप्लीट, ज़्यादा हैप्पी फील करती हैं, या सब कुछ करने के बाद भी, बाहर जाने के बाद भी, या किचन में भी समय लगाने के बाद, या सबकी सेवा करने के बाद भी, या बहुत पैसे कमाने के बाद भी, आप एंड ऑफ द डे आपके अंदर एक खालीपन होता है कि लाइफ में जो रिलेशन है सबसे ज़्यादा जो लोग आपके साथ रहते हैं, या जैसे कि हस्बैंड एंड वाइफ, वहाँ पे एक लैक ऑफ अफेक्शन है, एक कमी है, और आप उसको पूरा करने के लिए बाकी डिस्ट्रैक्शंस कर रही होती हैं। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं, आपके अंदर का सच जो है वो आप ही जानती हैं। अगर आप जो भी करती हैं एक्शन, वो इसलिए करती हैं क्योंकि वो आपके अंदर से कन्विक्शन से आ रहा है। ये नहीं कि बाहर के लोग क्या सोचेंगे, आपको कम सोचेंगे, या आप ऐसा करेंगी तो आपको मॉडर्न सोचेंगे। इसके बियॉन्ड आप जा चुकी हैं। अगर आप बाहर काम पे जाती हैं लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आप जो खुद हैं वो एक्सप्रेस करने में इनकम्प्लीट महसूस करती हैं, या आप एक ईगो वाले जोन में रहती हैं और जस्ट ईगो बेस्ड रिलेशनशिप्स हैं बाकी लोगों से, कुछ भी सेवा करने के को आप लेसर मानते हैं, आप उसको स्लेवरी मानते हैं, तो कहीं ना कहीं you have been lost in those definitions. और अगर आपकी पूरी ज़िंदगी ही बाकी सबके आसपास रिवॉल्व करती है, आप अपने आप को पूरी तरह से संस्कारी मानती हैं, लेकिन वैसा करने से अगर आप अपने से सच बोलें तो आप घुटन महसूस करती हैं, आपको अपनी जो सोच है वो एक्सप्रेस करने की आज़ादी नहीं है, तो फिर आप उतने ही पिंजरे में कैद हैं जितना कि वो दूसरी औरत जो इसका उल्टा कर रही है। तो जो भी कर रही हैं आप खुद की सोच से कर रही हैं, अपनी ऑथेंटिक पर्सनालिटी के हिसाब से कर रही हैं, वो करने से आप दूसरे का नुकसान नहीं कर रही, आपके अंदर सेवा भाव भी है, जहाँ ज़रूरत पड़े आप अपने हाथ पैर अच्छे से हिला सकती हैं, किसी काम को कम नहीं मानती, किसी काम से परहेज़ नहीं रखती। साथ ही में आप खुद क्या हैं अपने व्यक्तित्व में उसको आने देती हैं, उससे कतराती नहीं। आप कुछ भी करने को अपने को इसलिए मजबूर नहीं करती कि वो करने या ना करने से आप छोटी या बड़ी दिखेंगी, आप घरेलू या मॉडर्न दिखेंगी। और फिर यकीन मानिए किसी भी बाहरी परिभाषा की आप मोहताज नहीं होंगी। Being a woman of essence या a woman of substance, it has nothing to do with आप कितने संस्कारी फील करते हैं, नहीं करते, या कितने मॉडर्न फील करते हैं। जो इंडिपेंडेंट थॉट प्रोसेस की ही क्षमता नहीं रखता है तो फिर ऐसा इंसान किसी भी तरह की एक्चुअल सब्सटेंस नहीं रख सकता है। शीप इज शीप, भेड़ चाल भेड़ चाल है, चाहे आप उस भेड़ चाल में सो कॉल्ड मॉडर्निटी के नाम पे फंसे हुए हैं और उसमें फंसना एक्चुअली आपको इनएफिशिएंट बनाता है, निठल्ला बनाता है, आपकी एम्पैथी कम करता है, आपको दूसरों के लिए जजमेंटल बनाता है, अपने ऊपर गुरूर करवाता है, या फिर आप उस भेड़ चाल में इसलिए फंसे हुए हैं एक regressive traditional conservative thought process, क्योंकि वहाँ से आपको गुटबाजी मिलती है, अपनापन मिलता है, वहाँ से आपको शय मिलती है। वुमन ऑफ सब्सटेंस अपने लिए अपनी आवाज़ पे चलती है, क्योंकि वो करना उसे सबसे ज़्यादा संपूर्ण फील करवाता है। और इस रास्ते पर चलने में दूसरों का नुकसान नहीं होता है, ना ही दूसरों की खुशामद होती है। आप खुद के लिए ऑथेंटिक हैं और जब आप वो हैं तो आप ऐसी कोई चीज़ एक्सेप्ट करेंगे ही नहीं जो असली में आपके लिए गलत है या आपको छोटा फील करवाती। ठीक रीज़न के लिए, ठीक इंटेंशन से, ठीक सर्कमस्टांस में, ठीक नीड के लिए कोई भी काम किया जाए समझ से, सूझबूझ से, खुशी से तो सब अच्छा ही होता है। बाकी सब परिभाषाएं हैं और बेकार की बातें हैं। तो अपने unique special God given talents के हिसाब से, पर्सनालिटी के हिसाब से अपनी शख्सियत को बुलंद करना शुरू करिए, अपनी ज़िंदगी में रंग भरना शुरू करिए। किसी कैटेगरीज, किसी डेफिनेशंस में अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करिए ही मत, और फिर देखिए कैसे आप बढ़ती जाती हैं towards feeling a complete woman.